Hey everyone, welcome to Unacademy platform and welcome to the short videos, जिसमें मैं आपके लिए 20 मिनट के अंदर एक पूरे टॉपिक को समझाता हूं और उस टॉपिक को मेंस के पर्सपेक्टिव से हम ज़्यादा फोकस करते हैं और उस टॉपिक से प्रीलिम्स में भी हमारे क्वेश्चन किस तरीके से फ्रेम किए जाते हैं वो भी हम यहाँ पर कवर करते हैं। अभी ये टॉपिक की जो हमारी सीरीज़ चल रही है तो approximately 8 to 10 topics already I had put और उसका जो आपको लिंक है वो टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है marginalisation of the sexual minorities and who are this sexual minorities. तो हमें यहाँ पर बात करनी होगी, तो वो होते हैं हमारे L G B T Q plus minorities. तो ये जो हमारी माइनॉरिटीज़ होती हैं उसको हम बोलते हैं sexual minorities. तो ये sexual minorities का जो मार्जिनलाइजेशन होता है, चाहे हम उसको एम्प्लॉयमेंट में बात करते हैं या फिर हेल्थ इश्यूज़ में बात करते हैं या फिर उनके पर्सनल राइट्स में बात करते हैं, तो उसको भी हमें यहाँ पर देखना है किस तरीके से जो हमारा रोल ऑफ जुडिशरी है उन्होंने किस तरीके से इनका अपलिफ्टमेंट किया है सोसाइटी में, that also we will going to see. And apart from this discrimination जो है ये फेस करते हैं हमारे सोसाइटी में, वो क्या क्या डिस्क्रिमिनेशन होते हैं that we will going to see. Way forward क्या होगा वो भी हम यहाँ पर देखेंगे। तो ये भी पूरा आपका टॉपिक यहाँ पर marginalisation of the sexual minorities तैयार हो जाएगा। ये जो टॉपिक है वो आपके जीएस पेपर 1 में, जिसको हम बोलते हैं सोसाइटी के पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर सोशल इश्यूज में आपके लिए हेल्प करेगा। और यही जो टॉपिक है वो आपके लिए जीएस पेपर 2 में जो पॉलिटी सेक्शन है उसके लिए भी आपके लिए हेल्पफुल होता है। जीएस पेपर 4 जिसमें हम एथिक्स की बात करते हैं वहाँ पर भी आपके लिए ये टॉपिक हेल्पफुल होता है। एंड इसके अलावा हमारे ऐसे पेपर में एंड प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में आपको ये टॉपिक जो है वो हेल्पफुल रहेगा। तो ये टॉपिक आपको समझना बहुत ज़रूरी होता है। एंड हमेशा मैं आपके लिए एक बात बोलता हूँ कि to become an IAS officer, what IAS officer duty is to protect this sexual minorities and the other marginalised section of the societies, जैसे कि एससी, एसटी, ओबीसी और फिर हमारे हो गए जो हमारे पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ होते हैं। फिर इन सभी को क्या है, आईएएस का एक काम होता है और इन्हीं को आप जब अगर अच्छे से पढ़ेंगे during your preparation then it will going to benefit after your selection. तो ये क्या है, हमें एक पूरे टॉपिक को यहाँ पर तैयार करना होगा। Okay, so we will begin this. And before this, ये जो टॉपिक है ये मैंने टॉपिक आपके लिए लिया हुआ है। तो आज हमारे हिंदू में एक आर्टिकल आया हुआ था और उस आर्टिकल में से ही मैंने आपको ये टॉपिक उठाया हुआ है। और ये टॉपिक का हेडलाइन था on the margin with full equality still out of reach. मतलब इक्वालिटी का कहना तो है मगर वो still out of reach in the society हमें देखने को मिलता है। तो ये आर्टिकल था, काफ़ी अच्छा आर्टिकल इसको लिखा गया है, तो इसको हम पढ़ेंगे। तो before this I would like to introduce Unacademy platform. Unacademy जो है वो इंडिया का लार्जेस्ट एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, जहाँ पर आपके लिए 100 प्लस top educators दिखाई देते हैं। 100 प्लस top educator के साथ my name is Tarkeshwar Jain, I am teaching you PSIR current affair. हमारे एथिक्स की क्लासेस भी चलाई जा रही हैं और एथिक्स की क्लासेस जो हैं वो आपके लिए डेली क्लासेस होती हैं, जिसमें मैंने अभी तक एथिक्स एंड ह्यूमन इंटरफेस के 12 टॉपिक कवर कर लिए हैं। This is my achievement, this my qualifications. और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जहाँ से आपको जो भी अपडेट होता है वो सभी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। Unacademy में आपके लिए रिपोर्ट एंड विन मतलब इनअप्रोप्रिएट कंटेंट को लेकर Unacademy काफ़ी सक्रिय है, तो आप अगर रिपोर्ट करेंगे तो you will win the prize as well. 80 आपके लिए टेस्ट हर महीने पूरे एक साल भर में एक जो आपका कॉम्प्रहेंसिव प्लान है उसमें आपको 80 टेस्ट मिलते हैं, जिसमें 50 प्रीलिम्स के टेस्ट होते हैं और 30 मेंस टेस्ट होते हैं। और ये जो टेस्ट है उसका कॉस्ट है थर्टी थाउजेंड रुपीज़। चार जुलाई से ये टेस्ट जो है वो आपके लिए अपलोड होना शुरू हो जाएंगे। Unacademy में जो Subscription है वो एक Subscription लेने पे आपके लिए यहाँ पर रेफरल कोड आप अप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा TJLIVE code apply करके टेन परसेंट डिस्काउंट। एंड इसी के अलावा आपके लिए जो ऑप्शनल का होता है उसमें आपको पच्चीस परसेंट डिस्काउंट दे रहा है Unacademy. ये ऑफर काफ़ी लिमिटेड है। इसके अलावा महा Subscription प्लान भी चलाया जा रहा है, जिसमें one year plan, two year plan है। अगर आप अभी प्लान खरीदते हैं तो आपके लिए नेक्स्ट मेंस एग्जामिनेशन तक ये प्लान वैलिड रहेगा। और ये जो प्लान का ये जितना भी आपको स्कीम्स हैं, चाहे आपके लिए इंटरेस्ट हो या लोन हो, तो ये सब आपके लिए यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है Unacademy की तरफ से। बुक्स भी आपको मिलती हैं और बुक्स के साथ साथ आपके लिए यहाँ पर एक सीट्स हैं जो कि बहुत लिमिटेड सीट्स हैं, जिसकी लास्ट डेट है थर्टीएथ जुलाई, जिसमें आपको weekly one on one mentoring session provide किया जाएगा Unacademy की तरफ से। मगर आपका एक ये रहेगा कि आपको दो साल से ऊपर का Iconic प्लान खरीदना है। Plus एंड Iconic दो प्लान होते हैं। Plus में live test, weekly test, unlimited access to the classes और स्ट्रक्चर कोर्स मिलता है। और Iconic में आपको Plus के अलावा गाइडेंस मिलता है, एक एनालिसिस मिलता है टेस्ट का, एक एक्सपर्ट की गाइडलाइंस के अंदर आप पूरी एक तैयारी करते हैं। अगर हम Plus प्लान की बात करेंगे तो जो एक साल का Plus प्लान है वो है चवालीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये का, और वही Iconic और अगर हम Optional की बात करते हैं वो है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ, जो कि अभी आपको पड़ता है चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये का। Unacademy में आपके लिए तीस जून तक आपके लिए वन ईयर टू ईयर एक नए बैचेस शुरू किए जाएंगे। फिनिक्स बैच, एनसीईआरटी बैचेस, ये आपके लिए Unacademy शुरू करता है। फ्री टेस्ट सीरीज भी Unacademy में आपके लिए मिलती है और Unacademy Combat जो है वो हर संडे को सुबह ग्यारह बजे मिलता है, जिसमें आपको साठ मिनट में साठ क्वेश्चंस मिलते हैं और जो क्वेश्चंस होते हैं वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहते हैं। तो ये तो रहा हमारा क्या कि अभी तक जो है सेक्सुअल माइनॉरिटीज़ का क्या रोल रहता है और किस तरीके से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपके लिए यहाँ पर देखना है। तो एज I always say कि जब आपके लिए दस मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा तो आपको दस मार्क्स के क्वेश्चन के हिसाब से इसको तैयार करना है या फिर फिफ्टी मार्क्स के हिसाब से आपको इसको तैयार करना है। क्वेश्चन क्या है कि डिस्पाइट जुडिशियल वर्डिक्ट इंडिया का जो sexual minority है वो फेस करता है डिस्क्रिमिनेशन एम्प्लॉयमेंट में, हेल्थ इश्यूज में एंड पर्सनल राइट्स में। मतलब जुडिशियल वर्डिक्ट इतने सारे आने के बाद भी इंडिया का जो sexual minority है वो यहाँ पर एक डिस्क्रिमिनेशन सभी जगह फेस करता है। इसी चीज़ को लेकर सबसे पहले हमें क्या जानना है कि lgbtq का फुल फॉर्म क्या है। तो lgbtq का फुल फॉर्म क्या होता है, तो वो होता है हमारा lesbian, gay, bisexual, transgender and queer. ये जो क्वार कम्युनिटी है वो क्वार कम्युनिटी कुछ नहीं होती है, वही वही कम्युनिटी होती है जिसमें हमारी जो फेवर होती है प्रेफरेंसेस की, वो असेक्सुअल या फिर हम कहेंगे ये एक इनविजिबल माइनॉरिटी की कंडीशंस में आते हैं हमारे भारत देश के अंदर। पहली बार उन्नीस सौ सत्तर में या उन्नीस सौ सत्तर के बाद डॉक्टर फ्रैंक कैमी थे, तो इन डॉक्टर क्रैम्प फ्रैंक केमिनी ने पहली बार पहल उठाई थी और इन सब के साथ अलग-अलग एक्टिविस्ट ने पहली बार पहल उठाया कि इनका भी बराबरी से हक है हमारी सोसाइटी में, इनको जीने का भी वही हक है और इनको एक स्टेटस भी वही मिलना चाहिए। वरना एक 1970 के पहले इसको एक बीमारी माना जाता था, मतलब कि कोई भी अगर गे होता था या बायसेक्सुअल या लेस्बियन होते थे तो उनको एक मेंटल डिसऑर्डर बोल के छोड़ दिया जाता था और इवन उनका ट्रीटमेंट भी करवाया जाता था। यही जो है वो आज के टाइम पे हमारे यहाँ पर भी देखने को मिलता है। और इसी में क्या है, एक बोल मूवी आई थी, आप सभी ने अगर सुना हो इस बोल मूवी के बारे में। इस बोल मूवी में आतिफ असलम थे, काफ़ी अच्छी मूवी थी जिसमें आपके लिए बताया गया है खूबसूरत तरीके से कि एक पाकिस्तान की स्टोरी है जिसमें बताया गया है कि किस तरीके से जो गे होते हैं उनका क्या है, हरासमेंट होता है। अब ये जो क्वार कम्युनिटी को हमने देख लिया, तो जितने भी गेन्स इनको क्वार कम्युनिटी को होते हैं वो सब इनको ग्रांट मिलती है किसकी तरफ से, जुडिशरी की तरफ से। लेजिस्लेचर ने अभी तक इनके ऊपर कोई भी कानून हमारे देश में नहीं बनाया। अब जुडिशियल जो वर्डिक्ट हुए हैं उसमें जो हमारे सेक्सुअल माइनॉरिटीज़ हैं वो अभी भी क्या है, प्रेफरेंसेस या फिर हरासमेंट फेस करते हैं। उनकी ज़रूरत क्या है, तो उनको चाहिए है लिबरल अप्रोच और उनको चाहिए है इंक्लूसिव संविधान। मतलब they want country to be liberal, they want country जिसमें इंक्लूसिव कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए। और अभी इनको जो डिस्क्रिमिनेशन फेस करते हैं ये, तो ये तीन एरिया में डिस्क्रिमिनेशन फेस करते हैं। पहला जो एरिया है इनका डिस्क्रिमिनेशन फेस करने का, वो एरिया होता है हमारा एम्प्लॉयमेंट का एरिया। मतलब they are feeling discrimination in the field of employment, they are feeling discrimination in the field of health issues and they are also feeling discrimination in the field of personal rights. तो ये तीन एरिया हैं जहां पर हमें देखने को मिलता है कि they are feeling discrimination in one और the other way. Now अब इसके अलावा अगर हमें बात करना होगा तो इसके अलावा रोल ऑफ जुडिशरी क्या रहा है अभी तक हमारे पूरे एक एलजीबीटी कम्युनिटी के लिए। तो रोल ऑफ जुडिशरी में हमेशा से एक वॉर रहा है। तो there was a tug of war, so there is a tug of war. War किसके बीच में रहा है कि एक तरफ तो हमारे लिए ट्रेडिशनल जो हमारे एक रिचुअल्स है उसको हमें फॉलो करना रहता है हमेशा, और दूसरी तरफ जो है हमें एक इंडिविजुअल राइट्स की भी बात करनी है। तो there is a traditional conception of society and traditional conception of society एक तरफ होता है एंड दूसरी तरफ हमारे यहाँ पर जो डिबेट में रहता है वो रहते हैं कि राइट्स ऑफ इंडिविजुअल। अब राइट्स ऑफ इंडिविजुअल देना है या फिर हमें सोसाइटी के बारे में सोच के चलना है, तो इधर पे जुडिशरी ने एक अच्छा डिसीजन लिया कि they are focusing on the rights of individual and rights of individual के फोकस करके और उनकी डिग्निटी को फोकस करके हायर जुडिशरी ने यहाँ पर फेवर किसको किया, इंडिविजुअलिटी को फेवर किया over the conception of the society. ये एक अच्छी बात भी हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। अब जुडिशरी में तीन मेन बड़े-बड़े क्या हैं यहाँ पर वी कैन से एक ऑर्डर या फिर रूलिंग निकल कर आई है। पहली जो रूलिंग आई है वो है नास फाउंडेशन। पहली जो रूलिंग आई थी जुडिशरी में L G B T Q plus community के लिए वो था नास फाउंडेशन के लिए। दूसरी जो रूलिंग निकल कर आई जुडिशरी की तरफ से जिसने काफ़ी ज़्यादा एक रेवोल्यूशनरी रोल प्ले किया था वो था National Legal Service Authority versus Union of India, 2014 में ये एक रूलिंग निकल कर आया। फिर इसके बाद एक रूलिंग निकल कर आई थी वो थी नवतेज सिंह जौहर केस। नवतेज सिंह जौहर केस, नवतेज सिंह जौहर केस में भी क्या है, ये एक रूलिंग निकल कर आया था जिसमें हमने एक बात किया गया था एलजीबीटी कम्युनिटी के राइट्स के लिए। तो मतलब वी कैन से कि जुडिशरी तो सक्रिय है इनको राइट्स दिलाने के लिए। So Naz foundation versus government of India NCT of Delhi में 2009 में जो केस था उसमें 377 जो हमारा आर्टिकल है, 377 सेक्शन क्या है, आईपीसी का एक सेक्शन है। आईपीसी एक इंडियन पीनल कोड होता है। तो 377 पहले एक क्रिमिनल ऑफेंस माना जाता था, मतलब कि अननेचुरल सेक्स में अनरीजनेबल क्लासिफिकेशन में इसको रखते थे और कोई भी इंसान अगर पकड़ा गया तो उसको हम क्या है यहाँ पर सजा देते थे। मतलब कि कोई भी अगर लेस्बियन या गे कुछ भी एक एक्टिविटीज़, बाइसेक्सुअल या होमोसेक्सुअल एक्टिविटीज़ को देखते हुए पकड़ा गया तो it will consider it as a crime. और ये जो है 300 section article of the IPC में इसको क्या है सज़ा मिलती थी और एक क्रिमिनल ऑफेंस माना जाता था। मगर नव तो जो Naz foundation versus government of NCT of Delhi case था उसमें इसको क्या माना गया, इसमें इसको, अ, तीन सेक्शन थ्री सेवेंटी सेवन को ख़त्म कर दिया। एक बात आपको यहाँ पर याद रखना है कि सेक्शन 377 जो है वो ख़त्म तो हुआ मगर वो पूरे तरीके से ख़त्म नहीं किया। इसमें अभी भी जो है वो बिल्कुल सही बात भी है कि unnatural sex against the animal या फिर विद द एनिमल जो किया जाता है, अ, विद द ह्यूमन, मतलब बाय द ह्यूमन अगेंस्ट या फिर विद द एनिमल जो, अ, सेक्सुअल फेवर्स या फिर सेक्सुअल इंटरकोर्स किया जाता है वो भी सेक्शन 377 ऑफ द आईपीसी के अंदर अभी क्रिमिनल ऑफेंस है। दूसरा जो यहाँ पर केस निकल कर आता है वो है national legal service authority versus union of India case 2014, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा गया कि it declare transgender people to be a third gender. ये भी एक बहुत अच्छा एक जजमेंट था। अभी आप अगर UPSC का फॉर्म भरते हैं तो आपको एक मेल, फीमेल और ट्रांसजेंडर मिलता है। अगर आप चुनाव लड़ेंगे तो भी आपको एक थर्ड जेंडर के लिए अदर करके भी एक ऑप्शन आने लगा है। ये ऑप्शन कब से आया? जब 2014 में रूलिंग निकल कर आया। इसके बाद एक और रूलिंग निकल कर आई है, वो है 2018 की रूलिंग, जिसको हम बोलते हैं Navtej Singh Johar versus union of India, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये जो हमारा सेक्शन 377 था उसमें ये माना गया कि it held that criminalisation of consensual homosexual behaviour between the adults was unconstitutional, irrational, indefensible and manifestly arbitrary. तो ये जो जजमेंट है ये प्रूव करते हैं कि LGBTQ के लिए हमारी जुडिशरी तो काफ़ी लिबरल होती जा रही है, मगर उसके लिए ठोस कानून बनाना ज़रूरी है। Now what are the discriminations L G B T Q plus communities are facing nowadays, या फिर पुराने समय से क्या-क्या डिस्क्रिमिनेशन, दुर्व्यवहार वो जो फेस करते हैं। तो इसको आपको चार पॉइंट्स में यहाँ पर मेजरली डिवाइड करना होगा कि चार पार्ट्स में ये जो है डिस्क्रिमिनेशन फेस करते हैं। डिस्क्रिमिनेशन में अगर हम बात करेंगे तो फुल इक्वालिटी की दे डिमांड करते हैं, तो they are demanding full equality, तो it is still a pie in sky, तो full equality is still a pie in the sky. दूसरा यहाँ पर जो बात आती है वो है लीगल सैंक्शन, मतलब भले ही नवतेज सिंह जौहर केस में कुछ भी आ गया हो, मगर अभी भी जो लीगल सेक्शन है उनको यहाँ पर क्या है सोसाइटी ने एक्सेप्ट नहीं किया, तो it is highly oppose by the society. फिर यहाँ से निकल कर आता है वो है हेट्रोनॉर्मेलिटी। तो हेट्रोनॉर्मेटिविटी जो है वो भी एक यहाँ पर एक हेट्रोनॉर्मेटिविटी।
ये भी एक इशू निकल कर आता है। एक इशू है वो है हमारा कि ट्रांसजेंडर एक्ट अभी तक क्या है, पूरी तरीके से डेवलप या फिर इंप्लीमेंट नहीं हुआ है सरकार की तरफ से। So this all are the discrimination faced by the LGBTQ। इसमें अगर हम full equality is still a pie in the sky की बात करेंगे तो इतने सारे जजमेंट आने के बाद भी जुडिशरी में जो क्वार कम्युनिटी है इंडिया में अभी भी उनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन होता है एम्प्लॉयमेंट में, हेल्थ और पर्सनल रिलेशनशिप में। लीगल सैंक्शन जो है वो अपोज किए जाते हैं क्योंकि यूनियन ऑफ इंडिया ने अभी एक अपोज में रिसेंटली कहा गया है कि they will going to accord legal sanction to the same sex marriage in India. मतलब एक जो सेक्स होता है, अगर मेल मेल अगर आ, शादी करते हैं या फिर फीमेल फीमेल शादी करते हैं तो it will going to be a criminal offence. और गवर्नमेंट ने भले ही डिक्रिमिनलाइजेशन कर दिया हो 377 ऑफ द आईपीसी, बट ये क्या है, ऑटोमेटिकली ट्रांसलेट नहीं करती है fundamental right for the same sex couple to marry. मतलब सेम सेक्स कपल जो है अभी हमारे देश में शादी नहीं कर पाते। फिर आता है वो है हेट्रोनॉर्मेटिविटी। तो it is the root cause of heterosexism and homophobia. Heteronormativity क्या होता है, तो एक ये बिलीव होता है जिसमें जो हेट्रोसेक्सुअलिटी है उसको एक डिफॉल्ट, प्रेफर्ड एंड एक normal mode of sexual orientation तो मानते हैं, और ये अज्यूम करते हैं कि जेंडर बाइनरी, मतलब कि there are only two distinct opposite gender होते हैं, सेम कुछ नहीं होता है, and sexual and marital relations are most fitting between people of opposite sexes. तो ये जो हेट्रोनॉर्मेटिविटी है ना, ये हमेशा ये बोलते हैं कि अपोजिट सेक्स के बीच में रिलेशन बनते हैं, सेम सेक्स के बीच में रिलेशन बनना एक कोई अभी तक क्या है, कोई तुक नहीं होती। तो ये इस चीज़ को हमें क्या है चेंज करना है, और ये जो होमोफोबिया है उसे यहाँ पर बदलने की ज़रूरत है। Now what are the issues associated with the transgender act, वो भी हमें यहाँ पर देखना है। तो पार्लियामेंट ने बिल तो पास किया था 2019 में ट्रांसजेंडर पर्सन के लिए, मगर जो LGBTQ community है वो अभी भी प्रोटेस्ट कर रही है अगेंस्ट द एक्ट, जैसे कि one size fit for all approach, मतलब उसमें LGBTQ सभी के लिए ये एक ही कानून है। They are demanding there should be a different legislature for lesbian, gay, bisexual, transgender etcetera, और उनका जो रिजर्वेशन है वो भी अलग होना चाहिए। वे फॉरवर्ड की अगर हम बात करते हैं तो वे फॉरवर्ड में क्या होगा, तो वे फॉरवर्ड में हमें यहाँ पर तीन पार्ट में देखना होगा। सबसे पहले वे फॉरवर्ड देखना होगा कि ये जो मैरिज है उसको हमें एक ह्यूमन राइट बनाना है, मतलब कि मैरिज को जो पनिशेबल ऑफेंस है उसको हमें एक ह्यूमन राइट्स के अंदर लेकर आना चाहिए सेम सेक्स मैरिज का। दूसरा कि हमें हमारे जो आर्टिकल 15 है जिसमें हम religion, race, caste, sex, place of birth के बीच में किसी को भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते हैं पब्लिक प्लेसेस में, वहाँ पर भी हमें इंक्लूसिवनेस दिखाने की ज़रूरत है। और तीसरा कि हमें ऑब्वियसली क्या है एक इंड्यूस करना होगा बिहेवियरल चेंज, तो we have to induce the behavioural change. ये तीन मेजर वे फॉरवर्ड्स हो सकते हैं।
अगर मैरिज को ह्यूमन राइट बनाना है तो जो एंथोनी कैनेडी हैं यूएस सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस, उन्होंने यहाँ पर अंडरस्कोर किया है emotional and social values of institution of marriage, और they had asserted that same sex couple shall not be denied the we can say human rights. As of 2019 जो सेम सेक्स मैरिज है वो लीगली परफॉर्म किए गए हैं उन्नीस उनतीस कंट्रीज़ में अभी तक। इंडियन सोसाइटी को इससे सीखने की ज़रूरत है and we have to synchronize themselves with the changing trend. हमारे जो आने वाले जो चेंजिंग ट्रेंड है उसको समझना है, अमेंड करना है हमें हमारे आर्टिकल 15 को, क्योंकि article 15 religion, race, caste, sex, place of birth के बेसिस पे क्या है, पब्लिक प्लेसेस पे डिस्क्रिमिनेशन करने के लिए मना तो करती है, मगर in order to prevent discrimination against this sexual minorities जो ग्राउंड ऑफ नॉन डिस्क्रिमिनेशन है उसको हमें एक्सपेंड करना पड़ेगा और उसमें हमें इंक्लूड करना है gender and sexual orientation as well. फिर इंड्यूस करना है बिहेवियरल चेंज। तो नवजोत सिंह से जो जौहर केस आया था और जो हमारे इसके जस्टिस थे एफ नरीमन, उन्होंने ये कहा था कि गवर्नमेंट को एक जेंडर पब्लिक को सेंसिटाइज करना है, ऑफिशियल्स को, जैसे कि पब्लिक ऑफिशियल्स हैं उनको रिड्यूस और फाइनली एलिमिनेट करना पड़ेगा अपने स्टिग्मा के लिए, जितने भी LGBTQ community के खिलाफ स्टिग्मा है। सोशल मीडिया को यहाँ पर रोल प्ले करना पड़ेगा। स्कूल एंड यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर सेंसिटाइज करना है जिससे कि वो सेक्सुअलिटी डाइवर्सिटी को एक अपने मिथ से हटा सके। और मिथ क्या होगा, वो होगा हेट्रोनॉर्मेटिविटी। और हेट्रोनॉर्मेटिविटी मैंने बताया था आपको कि हेट्रोनॉर्मेटिविटी मतलब ऐसी we can say area of the society जो कि सोचती हैं कि सेम सेक्स कुछ नहीं होता, अपोजिट सेक्स के रिलेशन ही काम करते हैं। कंक्लूजन में हम ये कह सकते हैं कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है it has conceived by India's founding father as beacon of fundamental right. हमारे जो फाउंडिंग फादर हैं उन्होंने फंडामेंटल राइट को सब कुछ माना, बट LGBTQ के लिए it is one of the most marginalised segment of the sanitary. So it is the time for change, और जो बर्डन है उनका उसको हमें हल्का करने की ज़रूरत है और उनको पावर देने की ज़रूरत है। And onus will remain with the civil society. जब तक हम उनको एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो जितने भी सिटीजनरी कंसर्न है और LGBTQ community के यहाँ पर जो लोग हैं उनको साथ में आके यहाँ पर क्या है कंक्लूजन निकालना ही पड़ेगा। तो यहाँ से हमने हर एक चीज़ यहाँ पर LGBTQ community के बारे में कवर कर लिया, चाहे रूलिंग हो, रूलिंग के बाद हमने डिस्क्रिमिनेशंस कहाँ कहाँ फेस करते हैं, sexual minorities जो है वो क्या क्या होता है उसमें प्रॉब्लम्स, रोल ऑफ जुडिशरी भी देख लिया, वे फॉरवर्ड भी देख लिया। सो ये हमारा एक पूरा टॉपिक तैयार होता है मेंस पर्सपेक्टिव से, प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से। तो TJLIVE is my code, यहाँ पर आप टेन परसेंट डिस्काउंट ले सकते हैं। Tarkeshwar Jain P S I R ये टेलीग्राम चैनल है। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा और ये जो बेल आइकन है उसको आपको दबाना है जिससे कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ पाएँ और हमारे जो वीडियोस हैं उसकी जितनी भी मेहनत होती है वो सभी लोगों के लिए यहाँ पर शो हो पाए। So thank you so much.